तो बढ़िया जी, आ गया टीम India का नया jersey वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए। शायद आप लोग देख चुके हैं ये jersey, Ravindra Jadeja ने पहले पोस्ट किया था अपने सोशल मीडिया हैंडल पे। अभी Kohli का भी हम लोग देख रहे हैं, Cheteshwar Pujara का भी देख रहे हैं। ये होगा असली jersey और जाडेजा जो पहने हैं वो होगा उसका ठंडे के लिए जो पहनते हैं वो। ये आ गया हमारा टीम India का स्क्वाड, टीम India का स्क्वाड। ये हम लोग देख रहे हैं कि Virat Kohli और उनके टीममेट्स जो जिम में प्रैक्टिस करते हैं बायो बबल में रहते हुए। और ये हम लोग आज देखेंगे टीम India के जो मेन प्लेयर Virat Kohli और कुछ प्लेयर है। Virat Kohli इंग्लैंड में किस किस प्लेयर के अगेंस्ट आउट हो चुके हैं ये हम लोग देखेंगे। ये देख रहे Jasprit Bumrah Virat Kohli के साथ हाथ मिलाते हुए बायो बबल में। ये Axar Patel, जाडेजा, दो स्पिनर, लेफ्ट आर्म स्पिनर। ये आ गया जाडेजा और Cheteshwar Pujara ट्रेडमिल पे भागते हुए। ये आ गया हमारा सोम देसाई जो हमारा स्ट्रेंथ एंड कंडीशनर कोच है India का, टीम India का। ये फिर से Virat Kohli दौड़ते हुए ट्रेडमिल पे। हम लोग देखेंगे रहाणे को जो एक्सरसाइज करते हुए। देखिए जी, हर एक प्लेयर लेकिन बहुत मेहनत कर रहे हैं अपने स्ट्रेंथ पे, अपने फिटनेस पे। अच्छा, Mayank Agarwal को हम लोग देखेंगे बहुत ज़्यादा भागे तो थोड़ा थक गए होंगे। तो आज हम लोग बात करेंगे टीम India का जो मेन प्लेयर Virat Kohli है। ये देख रहे हैं हम सिराज और प्रसिद्ध कृष्णा को, ये Shardul Thakur, ठीक है ना। ये आ गया प्रसिद्ध कृष्णा और Shardul Thakur हाथ मिलाते हुए। ये आ गया गुजरात का नया जो प्लेयर रिजर्व में है वो प्लेयर है। ये देखिए कितना सारा वेट प्लेयर को दिया जा रहा है रूम में बायो बबल के लिए। ये स्ट्रेंथ कंडीशनर कोच जो अपने चार्ट बनाते हुए। ये आ गया Jasprit Bumrah भागते हुए प्रैक्टिस jersey में, Ravindra Jadeja भागते हुए। टाइम देखिए साढ़े बारह बज रहे। ये हमारा कोच। ये पास में हम लोग देख रहे जो पिक्चर वो है टीम India का बॉलर लोग बॉलिंग करते हुए, बॉलिंग प्रैक्टिस करते हुए इंडोर। ये Shardul Thakur, ये आ गया Mayank Agarwal और एक प्लेयर जो भागते हुए।
ये हो आ गया Virat Kohli हमारा। तो फिर हम देखेंगे न्यूजीलैंड का स्क्वाड। न्यूजीलैंड का ये स्क्वाड, ये न्यूजीलैंड का नया jersey वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए। और ये नया jersey रिवील हो गया और इन लोगों का ये हो गया प्रैक्टिस jersey. अच्छा, ये तो हो गया जी jersey के बारे में। अब हम लोग बात करेंगे टीम India का स्क्वाड के बारे में। टीम India में ओपनर के लिए Rohit Sharma, Shubman Gill, Mayank Agarwal ये तीनों हैं जो रेगुलर ओपनर्स है। Rohit Sharma तो मास्ट खेलेंगे और शुभमन और मयंक के बीच में चुना जाएगा। फिर KL Rahul है जो सब्जेक्ट टू फिटनेस है, अगर फिटनेस ठीक हुआ तो KL Rahul स्क्वाड में होंगे। नंबर तीन हमारा आ गया Cheteshwar Pujara, all time dependent Cheteshwar Pujara. फिर नंबर फोर आ गया Virat Kohli, number five Ajinkya Rahane, number six Rishabh Pant. फिर आ गया Wriddhiman Saha जो सब्जेक्ट टू फिटनेस है, अगर फिटनेस ठीक हुआ तो स्क्वाड में होंगे, नहीं तो नहीं होंगे। फिर आ गया Hanuma Vihari, फिर Washington Sundar, Ravindra Jadeja, R Ashwin, Shardul Thakur, Axar Patel, Ishant Sharma, Mohammed Shami, Mohammed Siraj, Umesh Yadav, Jasprit Bumrah. तो हम लोग छः पे रखे थे Rishabh Pant को, तो अभी पाँच जो स्पॉट है वो खाली है। तो पाँच स्पॉट में शायद कंडीशन के हिसाब से प्लेयर चुना जाएगा। आ, तो मेनली हम लोग देख सकते हैं और एक बैट्समैन शायद खेल सकता है, मे बी Hanuma Vihari. तो और चार स्पॉट खाली है, उस चार स्पॉट में चार बॉलर ऐड होंगे। चार बॉलर में एक स्पिनर अगर रखा जाए तो शायद R. Ashwin को रखा जाएगा और तीन स्पेसर में हम लोग तो जानते हैं Ishant Sharma, Mohammed Shami और Jasprit Bumrah. और अगर चार स्पेसर खेले और एक स्पिनर खेले तो मे बी Shardul Thakur को रखा जाएगा, क्योंकि वो ऑलराउंडर भी है और स्विंग भी करता है, जो इंग्लैंड के लिए स्विंग फ्रेंडली पिच मिल सकता है। और एक स्पिनर अश्विन हो गया। तो अब हम लोग देखेंगे न्यूजीलैंड का स्क्वाड। न्यूजीलैंड का स्क्वाड में पहले हम पढ़ के सुना देते जो जो प्लेयर है। Kane Williamson कैप्टन है, Tom Blundell, Trent Boult, Doug Bracewell, Devon Conway, Colin de Grandhomme, Jacob Duffy, Matt Henry, Kyle Jamieson, Tom Latham, Daryl Mitchell, Henry Nicholls, Ajaz Patel, Rachin Ravindra, Mitchell Santner, Tim Southee, Ross Taylor, Neil Wagner, BJ Watling, Will Young.
तो इन सब प्लेयर में से जो जो कंफर्म खेल सकता है, मुझे ऐसा लगता है कि Kane Williamson, BJ Watling, Neil Wagner, Ross Taylor, Tim Southee, Mitchell Santner, Trent Boult, Tom Blundell, Matt Henry, Kyle Jamieson, Tom Latham. अभी बहुत ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, जो है Virat Kohli किन किन बॉलर के अगेंस्ट आउट हुआ था सबसे ज़्यादा इंग्लैंड में। तो पहले हम लोग देखते जेम्स Anderson का नाम तो आता ही है। Anderson और Kohli के बीच में जो बहुत ही ज़्यादा राइवलरी होता हम लोग देख ही चुके हैं। 2014 में कितने ज़्यादा आउट किया था, 2018 में भी एक आध बार आउट करने का चांस भी मिला था तो नहीं हुआ। फिर आते स्टुअर्ट ब्रॉड, फिर हम लोग देखेंगे मोहम्मद आमिर है, क्रिस वोक्स है, क्रिस जॉर्डन है, Adil Rashid, Ben Stokes, Moeen Ali, Graeme Swann, Liam Plunkett. तो इनमें से ज़्यादातर बॉलर पेस बॉलर जो स्विंग करना जानता है वो है। तो स्पिनर में हम लोग तो जानते ही है मोइन अली और आदिल राशिद कितने बार Virat Kohli का आउट कर चुके हैं, टेस्ट के अलावा टी ट्वेंटी वन डे में भी आउट कर चुके। तो अगर ये चार्ट हम लोग देखें तो Virat Kohli का जो सबसे बड़ा खतरा हम मुझे लगता है कि स्विंग के बारे में ही है, मेनली आउट स्विंग, जो आउट स्विंग Virat Kohli को ज़्यादा दिक्कत देता है। अब अगर हम न्यूजीलैंड के स्क्वाड में देखें तो उन लोगों का ज़्यादातर पेस बॉलर स्विंग करना जानता है। उसमें ट्रेंट बोल्ट जो सबसे बड़ा खतरा मुझे लगता है, लेफ्ट आर्म स्विंग बॉलर जो इन स्विंग आउट स्विंग बहुत बहुत अच्छा कराता है, बॉल अंदर लाएगा तो बहुत ज़्यादा खतरा होगा। फिर मुझे लगता है काइल जेमिसन एक और बड़ा खतरा होगा, क्योंकि उनका जो हाइट है और वो मुझे लगता है थोड़ा बहुत स्विंग भी करा लेगा। तो ये दोनों बॉलर मुझे बहुत ज़्यादा खतरा लगते हैं। ये हो गया आज का वीडियो ख़त्म। मेरा एनालिसिस कैसा लगा आप लोग कमेंट पे बताना। अगर कुछ आप लोग ऐड करना चाहते हो तो भी कमेंट पे बताना। आप लोगों का स्क्वाड भी लिख देना। Take care, bye bye.